Good morning. Let us start with our last unit remaining, that is unit 3, lesson 1. Lesson 1 जो है इसमें solid state, ठोस अवस्था के बारे में पढ़ेंगे हम। आज हम solid state का जनरल इंट्रोडक्शन देखेंगे। हम उसके बारे में जो जनरल जानकारी है वो देखेंगे कि हमें ठोस अवस्था में हम क्या पढ़ेंगे और हम क्या जानते हैं। In our everyday life 80% of elements are solid. हम क्या जानते हैं? There are three type of states of matter, solid, liquid and gas. Periodic table में भी काफ़ी ज़्यादा एलिमेंट्स, 80% एलिमेंट्स जो है वो सॉलिड हैं। हमारी एवरीडे लाइफ में भी सॉलिड का एक बहुत इम्पोर्टेंट पार्ट है। हमने इससे पहले गैस पढ़ा था, गैशियस स्टेट पढ़ा था। गैशियस स्टेट में हमने कहा था कि गैस की इम्पोर्टेंट प्रॉपर्टी क्या होती है कि दे आर कंप्रेसिबल, संपीड्यता पाई जाती है, दबाने पर दब जाती है। उसके मॉलिक्यूल्स के बीच में बहुत ही कम अट्रैक्शन होता है, आकर्षण बल का मान इतना नगण्य होता है कि गैस के मॉलिक्यूल्स जो होते हैं वो गैस के कंटेनर के अंदर फ्री मूव कर सकते हैं, इधर उधर आसानी से घूम सकते हैं, सभी दिशाओं में निरंतर गतिमान रहते हैं। उनके आकर्षण का बल, आकर्षण बल का मान नगण्य होता है। ये तीनों प्रॉपर्टी संपीड्यता, बहुत कम आकर्षण बल और आसानी से घूमना हर दिशा में, ये किसकी इम्पोर्टेंट प्रॉपर्टी है? गैसीय अवस्था की इम्पोर्टेंट प्रॉपर्टी है। अब अगर हम सॉलिड पढ़ते हैं तो इसका जस्ट रिवर्स हम सॉलिड में क्या देखते हैं? सॉलिड्स आर इनकम्प्रेसिबल, उसमें असंपीड्यता पाई जाती है। सॉलिड को दबाने पर दबता नहीं है, ठीक है। जैसे गैस दब जाता है, जैसे बलून दब जाता है, वैसे हमारा पेन नहीं दबता है। दे आर इनकम्प्रेसिबल. इसके अंदर जो पार्टिकल्स होते हैं, जो भी जिस पार्टिकल से सॉलिड मिलकर के बनता है, वो एक पोजीशन पर फिक्स होते हैं और उसके बीच में हम क्या कह रहे हैं, स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन का फोर्स होता है। उसके मध्य लगने वाले आकर्षण बल का मान बहुत अधिक होता है। इसके कारण सॉलिड की तीन इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी हम पढ़ते हैं, solid are hard, solid are rigid and solid are incompressible. Solid क्या होते हैं? सॉलिड में कठोरता पाई जाती है, यांत्रिक सामर्थ्य पाया जाता है और उसमें असंपीड्यता पाई जाती है। तो सॉलिड की इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है? कठोरता, यांत्रिक सामर्थ्य और असंपीड्यता। हम कह सकते हैं hard, rigid, they have mechanical strength and they are incompressible. They have mechanical strength and they are incompressible. इसके बेस पर, इस डिफरेंस के बेस पर जब हम आगे बढ़ते हैं तो सॉलिड जब भी हम पढ़ते हैं तो उसमें हम एक टर्म पढ़ते हैं क्रिस्टल। क्रिस्टल वास्तव में क्रिस्टलोस शब्द से बना है। क्रिस्टलोस का मतलब क्या होता है कि definite arrangement, definite repeated arrangement. तो हम क्या कहते हैं, जिन पार्टिकल से मिलकर के सॉलिड बनता है हम उसे बोलते हैं कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल। हम यहाँ बार बार अवयवी कण बोलेंगे। हमारा सॉलिड अलग अलग अवयव से मिलकर के बना हो सकता है। हमारे अवयव एटम हो सकते हैं, आयन हो सकता है, मॉलिक्यूल हो सकता है। अलग अलग क्रिस्टल में कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल अलग अलग होते हैं। तो हम एटम, आयन या मॉलिक्यूल ना कह करके हम बार बार क्या टर्मिनोलॉजी यूज़ करेंगे, we will describe it at as constituent particle, अवयवी कण जिससे मिलकर के सॉलिड बनता है। तो हम क्या कहते हैं कि ये सॉलिड के जो पार्टिकल होते हैं वो एक डेफिनेट अरेंजमेंट में होते हैं और ये फ्लैट सरफेस से बंधे होते हैं और ये रिपीटेड पैटर्न बार बार जब रिपीटेडली अरेंज होता है थ्री डायमेंशन में तो इससे क्रिस्टल का निर्माण होता है। तो क्रिस्टल क्या है? क्रिस्टल क्रिस्टलो शब्द से मिलकर के बना है, जिसका मतलब है definite arrangement of constituent particle in three D. Okay, हम पढ़ते हैं क्रिस्टलोग्राफी, क्रिस्टल विज्ञान। What is crystal विज्ञान? क्रिस्टलोग्राफी क्या है? It is a science that deals with the study of crystal. ठीक है, crystallography is a branch of science that deals with the study of the crystal. ये विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत हम क्रिस्टल का अध्ययन करते हैं। अब क्रिस्टल का क्या अध्ययन करते हैं कि क्रिस्टल किस तरीके से बना, ठीक है, उसकी वृद्धि किस तरीके से हुई, what is the formation of the crystal, what is the geometry of the crystal, उसके बारे में पढ़ेंगे। क्रिस्टल में हम एक इंपॉर्टेंट चीज़ पढ़ते हैं, हम इम्पोर्टेंट प्रॉपर्टी पढ़ते हैं जिसे हम बोलते हैं सममिति, सिमेट्री। तो हम सिमेट्री के बारे में पढ़ते हैं और क्रिस्टल की प्रॉपर्टी के बारे में पढ़ते हैं। तो what is crystallography? Crystallography is a science that deals with the study of the crystal. We study about the formation of the crystal, geometry of the crystal, symmetry of the crystal and finally the properties of the crystal. तो क्रिस्टल विज्ञान विज्ञान की वह शाखा है जिसमें हम क्रिस्टल के बनने की, उसकी वृद्धि की, उसकी ज्यामिति, ज्यामिति, संरचना एवं गुणों का अध्ययन करते हैं।
एक हम यहाँ पर बात पढ़ते हैं कि what is the basic difference. जब हम सॉलिड्स की बात करते हैं, अब हम आ गए सॉलिड्स पे, तो सॉलिड की जब हम बात करते हैं तो हमारा जनरल ऑब्जर्वेशन जो लाइफ में होता है वो हमें कहता है कि सॉलिड दो तरीके के होते हैं, या तो वो क्रिस्टलाइन सॉलिड होते हैं या वो एमॉर्फस सॉलिड होते हैं। क्रिस्टलीय ठोस और अक्रिस्टलीय ठोस, दो तरीके के ठोस हम हमारी डेली लाइफ में नोट करते हैं। जैसे हम दो तरीके का एग्जाम्पल लेते हैं तो पहला एग्जाम्पल हम sodium chloride, potassium chloride, copper sulphate देखते हैं तो ये अलग तरीके के होते हैं। और अगर हम ग्लास और रबर को देखते हैं तो ये ठोस अलग तरीके के होते हैं। इन दोनों में बेसिक डिफरेंस क्या होता है कि जब हम सोडियम क्लोराइड, पोटेशियम क्लोराइड या कॉपर सल्फेट, जैसे मैं एक सिंपल एग्जांपल बताऊं तो आप लोग लैब, आप लोग अपने घर पे नमक और शक्कर को आसानी से पहचान जाते हो बिना टेस्ट करे हुए। क्यों? क्योंकि आप उसको देख करके, उसके क्रिस्टल को देख करके आपको समझ में आ जाता है कि ये नमक है या ये शक्कर है, ये एन ए सी एल है या ये शुगर है। तो क्यों? क्योंकि ये कैसे सॉलिड है? ये क्रिस्टलाइन सॉलिड है। क्रिस्टलाइन सॉलिड की क्या प्रॉपर्टी है? दे आर हार्ड, इनकम्प्रेसिबल. सबसे इम्पोर्टेंट बात हम क्या कहते हैं, दे हैव डेफिनेट ज्योमेट्री. इसके कारण उसके क्रिस्टल का एक डेफिनेट शेप हो जाता है, डेफिनेट स्ट्रक्चर हो जाता है। हम देख करके, स्ट्रक्चर देख करके हम घर पे पता लगा सकते हैं कि कौन सा नमक है और कौन सी शक्कर है, ठीक है, क्योंकि इसके कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल डेफिनेट शेप में अरेंज होते हैं, डेफिनेट पैटर्न में थ्री डायमेंशन में अरेंज होते हैं, जिससे इसके क्रिस्टल को एक डेफिनेट शेप मिलता है। इसकी दूसरी तरफ जब हम रबर या ग्लास को देखते हैं तो रबर या ग्लास किसी भी तरीके का हो सकता है। रबर मोटी हो सकती है, पतली हो सकती है, रबर हार्ड हो सकती है, सॉफ्ट हो सकती है। ऐसे ही ग्लास के भी अलग-अलग वैरायटी आते हैं। ग्लास, एक ग्लास सारी प्रॉपर्टी को एक्सप्लेन नहीं करता है क्योंकि उसके अंदर कोई डेफिनेट ज्योमेट्री नहीं होती है, उसके अंदर कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल का कोई डेफिनेट अरेंजमेंट नहीं होता है। एक्चुअली इनफैक्ट हम सॉलिड की बात करते हैं तो सॉलिड की सारी की सारी प्रॉपर्टी केवल क्रिस्टलाइन सॉलिड्स में पाई जाती है, ठीक है। सॉलिड की सारी प्रॉपर्टी किसमें मिलती है? क्रिस्टलाइन सॉलिड्स में मिलती है। अमरफस सॉलिड को ट्रू शब्दों में सॉलिड नहीं कहा जा सकता, जा सकता है। ये वास्तव में इसमें कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल रैंडमली अरेंज होते हैं, जिस तरीके से ये लिक्विड में अरेंज होते हैं। तो एमरफस सॉलिड की प्रॉपर्टी किससे मिलती है? लिक्विड से मिलती है, लेकिन ये ठोस रूप में आ जाते हैं, इसलिए हम इसे बेटर क्या टर्मिनोलॉजी यूज़ करते हैं? एमरफस सॉलिड को हम बोलते हैं सुपर कूल्ड लिक्विड, अति शीतलन वक्र, अति शीतल द्रव, अति शीतल द्रव, सुपर कूल्ड लिक्विड कहा जाता है। तो true solids are the crystalline solid, We observe two type of solid in our daily life, that is crystalline and amorphous. In scientific terminology, sometimes we termed as the amorphous solid as the supercooled liquid. अति शीतल द्रव कहा जाता है। बुक्स में इसके अलावा एक तीसरे तरीके का सॉलिड और कहा जाता है जिसे हम बोलते हैं माइक्रो क्रिस्टलाइन सॉलिड। नाम से ही पता लग रहा है आपको, माइक्रो क्रिस्टलाइन है और सॉलिड है, तो यानी क्रिस्टलाइन है, यानी उसमें वो सारी प्रॉपर्टी है जो क्रिस्टल की प्रॉपर्टी है। केवल बात यह है कि ये माइक्रोस्कोपिक है, यानी ये केवल माइक्रोस्कोप से ऑब्जर्व करा जा सकता है। We can not observe it through our naked eye, इसलिए इसे हम माइक्रोस्कोपिक सॉलिड कहते हैं। तो हमने क्या कहा, हम कहते हैं कि हम जब सॉलिड को डेली लाइफ में ऑब्जर्व करते हैं तो उसकी तीन इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी होती है। They are hard, rigid, they have mechanical strength and they are incompressible. जब हम सॉलिड से आगे आते हैं तो हम इसमें क्रिस्टल का वर्ड पढ़ते हैं। What is crystal? Crystal एक definite arrangement of constituent particle से बनता है। What is crystallography? Crystallography is a science that deals with the study of the crystal, in which we study its formation, its shape, its symmetry and its property. हमारी डेली डेली एवरीडे लाइफ में हम दो तरीके के सॉलिड ऑब्जर्व करते हैं। एक सॉलिड जिसका डेफिनेट शेप होता है वो ट्रू सॉलिड कहा जाता है, केमिस्ट्री की लैंग्वेज में हम उसे क्रिस्टलाइन सॉलिड्स कहते हैं। दूसरा सॉलिड जो हम हमारी डेली लाइफ में ऑब्जर्व करते हैं वो ग्लास और रबर के तरीके के होते हैं। इसका कोई डेफिनेट शेप नहीं होता है, इसकी कोई डेफिनेट ज्योमेट्री नहीं होती है। वास्तव में इसमें सॉलिड की सारी प्रॉपर्टी भी नहीं पाई जाती है। इसमें कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल एट रैंडम बिखरे हुए होते हैं, इसलिए इसको द्रव माना जाता है, इसे लिक्विड से सब कंपेयर करा जाता है। इसकी प्रॉपर्टी लिक्विड से मिलती है लेकिन ठोस रूप में आ जाते हैं, इसलिए हम इसके लिए क्या टर्मिनोलॉजी यूज़ करते हैं, सुपर कूल्ड लिक्विड। तो what is super cooled liquid? They are amorphous solids. ठीक है, थर्ड तरीके का सॉलिड हम कई बार एक बात करते हैं जिसे हम बोलते हैं micro crystalline solid. They have the all the same property as the crystalline solid, only we can say they are very small in uh, size, they can only observe through microscope, hence they are termed as microcrystalline solids. Thank you.